यह कहानी दो दोस्तों सोनू और मोनू की है, जो एक छोटे से गाँव में रहते थे। दोनों की दोस्ती बचपन से ही बहुत गहरी थी और वे हमेशा साथ मिलकर मस्ती करते थे। एक दिन गाँव में एक भव्य मेले का आयोजन हुआ। यह मेला लोगों के बीच बहुत प्रसिद्ध था और सभी लोग इस मेले का साल भर खूब उत्साह से इंतजार करते और मेले का आयोजन होने पर देखने जाते थे। सोनू और मोनू भी मेले के बारे में सुनकर बेहद उत्साहित हो गए। मेले के दिन दोनों दोस्त गाँव के बाकी लोगों के साथ बड़े उत्साह के साथ मेले की ओर निकले। वहाँ पहुंचकर उन्होंने विभिन्न खेलों, झूलों और नाच गाने का आनंद लिया। बाद में एक खास नाटक का आयोजन किया गया, जिसमें गाँव के अनुभवी कलाकार अपने रोल के हिसाब से लोगों के सामने अपना नाटक प्रस्तुत करते थे। सोनू और मोनू भी इस नाटक में अपने दोस्तों के साथ अभिनय करने के लिए तैयार हो गए। उन्होंने इससे पहले विद्यालय में हुए नाटकों में हीरा मोती, जमींदार, व्यापारी और राजा का किरदार निभाया था, लेकिन इस बार वे कुछ नया करने का फैसला करके बेहद विशेष किरदार चुना। नाटक की रिहर्सल के दौरान दोनों ने खुद को उन कलाकारों में सम्मिलित किया जो उन्हें आकर्षित करते थे। सोनू ने बिना सोचे समझे एक बहुत ही सुंदर लड़की का किरदार चुन लिया, जो नाटक की कहानी की मुख्य प्रेमिका थी। वह लड़की भावुक और सहानुभूति से भरी थी। वहीं मोनू ने एक हसीन लड़के का किरदार चुना, जो नाटक में प्रेमिका के लिए पागल और समर्पित था। रात में नाटक का आयोजन हुआ और सभी लोग खूब उत्साहित होकर नाटक को देखने आए। नाटक की प्रस्तुति के दौरान सोनू और मोनू ने अपने किरदारों को इतने अच्छे से निभाया कि दर्शक भी उनके प्रतिभा से आकर्षित हो गए। नाटक के अंत में सोनू और मोनू ने उन किरदारों को अच्छे से अदा किया और दर्शकों के दिलों में दोनों प्रेमियों के प्रेम को गहराई से समझाया, जिससे उन्हें अपने अंदर छिपे हुए भावों को बाहर निकालने में मदद मिली। दर्शक दोनों प्रेमियों की प्रेरणा को समझते हुए सच्चे प्रेम को समझ चुके थे। अगले दिन सोनू और मोनू गाँव के लोगों के बीच बहुत प्रसिद्ध हो गए। उनके नाटक में दिखाए गए अद्भुत अभिनय ने लोगों के दिलों में उत्साह और प्रेम भर दिया। इस मेले को देखने शहर से एक समाचार संपादक भी आया था, जो इस नाटक से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुआ और इस नाटक को अपने कैमरे में कैद कर लिया। अगले दिन उसी समाचार संपादक ने इस नाटक की सराहना करते हुए उन्हें अपने समाचार पत्रिका में एक लेख के लिए इंटरव्यू देने का प्रस्ताव भेजा। सोनू और मोनू ने इस मौके को और मज़ेदार बनाने का फैसला किया। उन्होंने इंटरव्यू देने का सोचा और एक रोचक रूप से फिर से क्रॉस ड्रेसिंग का नया प्लान बनाया। उन्होंने फिर से नाटक की प्रेमी प्रेमिका बनने की तैयारी शुरू की, लेकिन इस बार वे कुछ अलग दिखने का प्लान बनाया। इंटरव्यू के दिन सोनू ने इस बार एक सूरवीर की वेशभूषा में और मोनू ने एक राजकुमारी की वेशभूषा में तैयार हुए। दोनों ने एक दूसरे को मुस्कान में लिपटे हुए दोस्ती भरी आँखों से देखा। जब वे इंटरव्यू देने के लिए आए तो सभी लोग उनकी अद्भुत वेशभूषा को देखकर हैरान रह गए। उनका विशेष रूप और आँखों में छुपी दोस्ती ने सभी को मोह लिया। इंटरव्यू के दौरान वे दोनों एक दूसरे के साथ अपनी स्कूल और कॉलेज लाइफ की कहानियों को साझा करते रहे।
वे दोनों सूरवीर और राजकुमारी के रूप में काफ़ी आकर्षक, समझदार और मनोहर दिख रहे थे। उनकी प्रेरक कहानी और दिल को छू लेने वाली दोस्ती ने सभी के दिलों को जीत लिया। इंटरव्यू के बाद सोनू और मोनू की खूबसूरत दोस्ती की कहानी समाचार पत्रिका में छपी। उनका नाटक लोगों को प्रेरित और उनके दिलों में जगाने वाली कथा थी। इसके बाद से सोनू और मोनू की दोस्ती और प्रेरक कहानी लोगों के बीच मशहूर हो गई और वे अपनी खुद की पहचान और दोस्ती को गर्व से साझा करते रहे। कुछ ही दिनों में सोनू और मोनू की दोस्ती और कथाएँ लोगों के बीच बढ़ती गई। वे अपनी कला और अभिनय के ज़रिए समाज के मुद्दों पर भी चर्चा करने लगे। उनकी प्रेरणा से लोगों की सोच बदलने लगी और उन्हें समाज के दृष्टिकोण से भी सम्मान मिलने लगा। एक दिन गाँव के पंचायत ने सोनू और मोनू से अपील की कि वे एक विशेष कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में नाटक प्रस्तुत करने की कृपा करें। इस कार्यक्रम का उद्देश्य गाँव के युवा मंच के साथ होने वाले संवाद में जाने के लिए विभिन्न मुद्दों पर बातचीत करना था। सोनू और मोनू ने खुशी खुशी इस सम्मान को स्वीकार करते हुए इस कार्यक्रम के लिए तैयारी करनी शुरू की। इस बार वे एक नए अवतार में नजर आने के लिए एक नया प्लान बनाया। कार्यक्रम के दिन सोनू और मोनू ने एक अद्भुत प्रस्तुति देने के लिए सोनू ने साड़ी पहनकर सोलह श्रृंगार करके महिला बन गया और मोनू एक विद्यार्थी। वे अपने किरदारों को अभिनय और प्रेरणा से भरी शैली में दिखाने के लिए तैयार थे। कार्यक्रम की शुरुआत हुई और सभी लोग सोनू और मोनू की प्रस्तुति को उत्साह से देखने के लिए उत्सुक थे। जब वे अपने नए अवतार में स्टेज पर आए तो सभी उन दोनों को देखकर बड़े चकित हुए। सोनू इस बार एक समाज सेवी महिला अध्यापक के रूप में और मोनू एक विद्यार्थी के वेशभूषा में समाज और शिक्षा के महत्व पर नाटक प्रस्तुत किया। उनकी प्रस्तुति के दौरान सोनू और मोनू की आवाज़ और अभिनय ने सभी के दिलों को छू लिया। उनके संवाद से लोग अपने सोच और दृष्टिकोण को बदलने के लिए प्रेरित हुए। कार्यक्रम के अंत में सोनू और मोनू को सभी ने खूब सराहा और उन्हें सम्मानित किया। उनकी प्रेरणादायक प्रस्तुति ने सभी के दिलों को जीत लिया और उन्हें गाँव के प्रिय नाटकों में से एक बना दिया। सोनू और मोनू की दोस्ती और उनकी अद्भुत कथाएँ लोगों के बीच में एक अलग पहचान बन गई।